ओम शांति। सुनते हैं ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1980 की Avyakt murli. आज की Avyakt Vani का टाइटल है बाप को प्रत्यक्ष करने की विधि। आज की मुरली में बाबा ने बच्चों का डबल प्रूफ कौन सा है, फिर बाबा ने कहा असंभव को संभव होने वाली कौन सी बात है, वो भी प्रूफ, प्रत्यक्ष प्रमाण की कौन सी बात है। फिर तीसरा परमात्मा ज्ञान का प्रूफ कौन सा है, हम्म, फिर संगम युग की विशेषता क्या है, और लास्ट बाबा ने कौन सा गीत गाने से झुटके और घुटके समाप्त हो जाएँगे। तो अब सुनते हैं 21 जनवरी 80 की मुरली, बाप को प्रत्यक्ष करने की विधि। आज बाप दादा परमात्म ज्ञान के प्रत्यक्ष रूप अर्थात प्रैक्टिकल डबल रूप बच्चों को देख रहे हैं। श्रेष्ठ ज्ञान का प्रूफ है श्रेष्ठ जीवन। ऐसे डबल प्रूफ बच्चों को देख रहे हैं। सदा अपने को परमात्म ज्ञान का प्रत्यक्ष प्रमाण व प्रूफ समझने से सदा ही माया प्रूफ रहेंगे। अगर प्रत्यक्ष प्रमाण में कोई कमजोरी होती है तो परमात्म ज्ञान का भी जो चैलेंज करते हो उसको मान नहीं सकेंगे, क्योंकि आजकल साइंस के युग में हर बात के प्रत्यक्ष प्रमाण व प्रूफ के द्वारा ही समझना चाहते हैं। सुनने सुनाने से निश्चय नहीं करते। परमात्म ज्ञान को निश्चय करने के लिए प्रत्यक्ष प्रूफ देखना चाहते हैं। प्रत्यक्ष प्रूफ है आप सबका जीवन। जीवन में भी यही विशेषता दिखाई दे जो आज तक कोई भी आत्मज्ञानी महान आत्माएँ कर ना सकी हों, बना ना सकी हों। ऐसी असंभव से संभव होने वाली बातें परमात्म ज्ञान का प्रत्यक्ष प्रमाण है। हम्म? अब सुनिए कौन सी असंभव से संभव बात की। सबसे बड़ी असंभव संभव होने वाली बात कौन सी? प्रवृत्ति में रहते परवृत्ति में रहना। हम्म? रहते घर गृहस्थ में और कितना पवित्र जीवन व्यतीत कर रहे हैं। प्रवृत्ति में रहते इस देह और देह की दुनिया के संबंधों से परे रहना, ये तो दुनिया को बिल्कुल ही असंभव लगता है। गृहस्थी और पवित्र जीवन तो असंभव को संभव कर दिया ना, ये परमात्म ज्ञान का प्रूफ है।
पुरानी वृत्ति से पर रहना अर्थात परे रहना, न्यारा रहना, इसको कहा जाता है परवृत्ति। प्रवृत्ति नहीं लेकिन परवृत्ति है। देखते देह को हैं लेकिन वृत्ति में आत्मा रूप में है। संपर्क में लौकिक संबंध में आते हुए भी भाई भाई के संबंध में रहना, इस पुराने शरीर की आंखों से पुरानी दुनिया की वस्तुओं को देखते हुए ना देखना, ऐसे प्रवृत्ति में रहने वाले अर्थात संपूर्ण पवित्र जीवन में चलने वाले, इसको कहा जाता है परमात्म ज्ञान का प्रूफ। जो महान आत्माएं भी असंभव समझती हैं, लेकिन परमात्म ज्ञानी अति सहज बात अनुभव करते हैं। वह असंभव कहते और आप सहज कहते हो। सिर्फ कहते नहीं हो लेकिन दुनिया के आगे बन करके दिखाते हो। अब तक भक्त माला के पहले दूसरे दाने भी परमात्म मिलन को बड़ा मुश्किल, बहुत जन्मों के बाद भी मिले या न मिले यह भी निश्चित नहीं समझते। एक सेकंड के साक्षात्कार को महान प्राप्ति समझते हैं। साक्षात बाप अपना बन जाए व अपना बना दे, इसको असंभव समझते हैं। वह लंबी खजूर कहकर दिल शिकस्त हो जाते हैं और आप सब लंबी खजूर की बजाय घर बैठे कलप कलप का अपना अधिकार अनुभव करते हो। वह मिलना मुश्किल समझते हैं और आप मिलना अधिकार समझते हो। हम्म? तो परमात्म ज्ञान का सहज प्रूफ जीवन में वर्षे की प्राप्ति है। वह अविनाशी ज्ञान प्राप्ति का प्रूफ जीवन में वर्षे की प्राप्ति है। और बाबा ने कहा यह अविनाशी ज्ञान प्राप्ति का अनुभवी जीवन परमात्मा को प्रत्यक्ष कर सकती है। तो विशेष प्रमाण हो गया। सिर्फ पुरुषार्थी कहना अर्थात प्राप्ति से वंचित रहना, बाप को प्रत्यक्ष करना, ये नए वर्ष का दृढ़ संकल्प लिया है। सभी ने संकल्प लिया है ना, तो प्रत्यक्ष करने का साधन है डबल प्रूफ बनना। तो चेक करो, यह प्रत्यक्ष प्रमाण प्योरिटी और प्राप्ति दोनों ही अविनाशी हैं।
अल्पज्ञ आत्मा अल्पकाल की प्राप्ति कराती हैं, अविनाशी बाप अविनाशी प्राप्ति कराते हैं। परमात्म मिलन व परमात्म ज्ञान की विशेषता है ही अविनाशी। तो अविनाशी है ना? आप कहेंगे पुरुषार्थी हैं, लेकिन पुरुषार्थ और प्रत्यक्ष प्रालब्ध यही परमात्म प्राप्ति की विशेषता है। ऐसे नहीं कि संगम युगी पुरुषार्थी जीवन है और सतयुगी प्रालब्धि जीवन है, लेकिन संगम युग की विशेषता है एक कदम उठाओ और हजार कदम प्रालब्ध में पाओ। और कोई भी युग में एक का पदम गुणा होकर मिलने का भाग्य है ही नहीं। यह भाग्य की लकीर स्वयं भाग्य विधाता बाप अभी ही खींचते हैं ब्रह्मा बाप द्वारा, इसलिए ब्रह्मा को भाग्य विधाता कहते हैं। गायन भी है, ब्रह्मा ने जब भाग्य बांटा तो सोए हुए थे क्या? संगम युग की विशेषता पुरुषार्थ और प्रालब्ध साथ साथ की है, और सतयुगी प्रालब्ध से भी विशेष बाप की प्राप्ति की प्रालब्ध अभी है। अब की प्रालब्ध है परमात्मा के साथ डायरेक्ट सर्व संबंध। भविष्य प्रालब्ध है देव आत्माओं से संबंध। अब की प्राप्ति और भविष्य की प्राप्ति का अंतर तो समझते भी हो और सुनाया भी था, तो पुरुषार्थी नहीं लेकिन श्रेष्ठ प्रालब्धि है। ऐसे समझकर हर कदम उठाते हो। सिर्फ पुरुषार्थी कहना अर्थात अलबेला बन और प्रालब्ध व प्राप्ति से वंचित रहना। प्रालब्धि के रूप को सदा सामने रखो। प्रालब्ध देखकर सहज ही चढ़ती कला का अनुभव करेंगे। संगम युग की विशेषताओं का सदा स्मृति स्वरूप बनो तो विशेष आत्मा हो ही जाएँगे। फिर बाबा ने विशेष कहा, चलते चलते कई बच्चों को मार्ग मुश्किल अनुभव होने लगता है। <laughs> कभी सहज समझते तो कभी मुश्किल समझते, कभी खुशी में नाचते हैं तो कभी दिल शिकस्त तो बैठ जाते हैं, कभी बाप के गुण गाते और कभी क्या और कैसे के गुण गाते हैं, कभी शुद्ध संकल्पों के सर्व खजानों के प्राप्ति की माला सुमरण करते और कभी व्यर्थ संकल्पों के तूफान वश मुश्किल है मुश्किल है यह माला सुमरण करते हैं। कारण क्या? सिर्फ पुरुषार्थी समझते हैं।
प्रालब्ध को भूल जाते हैं। छोड़ना क्या है उसको सामने रखते हैं और लेना क्या है उसको पीछे रखते हैं। जबकि छोड़ने वाली चीज को पीछे किया जाता है, लेने वाली चीज को आगे। कभी भी लेने समय पीछे हटना नहीं होता, आगे बढ़ना होता है। हम्म। लेना स्मृति में रखना अर्थात बाप के सन्मुख होना। छोड़ने के गुण ज्यादा गाते हो, यह भी किया, यह भी करना है वह करना पड़ेगा, इसको ज्यादा सोचते हो। क्या मिल रहा है वह प्रारब्ध क्या बन रही है उसको कम सोचते हो। इसलिए व्यर्थ का वजन भारी हो जाता है, शुद्ध संकल्पों का वजन हल्का हो जाता है। तो चढ़ती कला की बजाय बोझ स्वतः ही नीचे ले आता है, अर्थात गिरती कला की ओर चले जाते हो। पाना था सो पा लिया, यह गीत गाना भूल जाते हो। यह एक गीत भूलने से अनेक प्रकार के घुटके खाते हो। गीत गाओ तो घुटके भी खत्म, तो झुटके भी खत्म हो जाएं। पाना था सो पा लिया, ये गीत बाबा कहते हैं, ये सदा याद रखो। हाँ, जैसे स्थूल गीत भी आपको जगाता है ना, यह अविनाशी गीत गाते रहो, हर वक्त दिल से लगे, पाना था सो पा लिया, पाना था सो पा लिया, और प्राप्ति की खुशी में नाचते रहो। नाचते रहो तो घुटके और छुटके खत्म हो जाएंगे। ऐसे डबल प्रूफ प्रत्यक्ष प्रमाण द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करेंगे। यह है प्रत्यक्ष करने की विधि। तो चलते फिरते प्रत्यक्ष प्रमाण रूपी चेतन संग्रहालय रूप बन जाओ और चलता फिरता प्रोजेक्टर बन जाओ, चरित्र निर्माण प्रदर्शनी बन जाओ। वाह, प्रोजेक्टर बन जाओ, चलता फिरता संग्रहालय प्रदर्शनी। <laughs> तो जगह जगह पर प्रदर्शनी और म्यूजियम हो जाएंगे। तो साठ हजार ब्राह्मण, साठ हजार चलते फिरते प्रदर्शनियां म्यूजियम हो जाएं तो प्रत्यक्षता कितने दिन में हो जाएगी? <laughs> अच्छा, ऐसे सदा खुशी में नाचने वाले, प्राप्ति के गीत गाने वाले, प्रत्यक्ष फल को अनुभव करने वाले, अपने को प्रत्यक्ष प्रमाण, बाप को प्रत्यक्ष करने वाले, ऐसे डबल प्रूफ श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
तो ये थी आज की मुरली। कितना सुंदर बाबा ने कहा, चलते फिरते म्यूजियम प्रदर्शनी बन जाओ और डबल प्रूफ, माया का भी प्रूफ और श्रेष्ठ जीवन का भी प्रूफ। और बाबा ने पाना था सो पा लिया, गीत सदा गाते रहो। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।